हेलो स्टूडेंट्स, सो फाइनली आज हम आ, इस चैप्टर का जो आखिरी सेशन है हम उस सेशन में हैं। तो आज हमारे पास दो जवाबदारी है, एक तो एक्सरसाइज 1.4 और 1.5। लेकिन मैं आपको क्लियर कर दूं कि हम सिर्फ 1.4 ही करेंगे। 1.5 है ना, जब आप कभी ऑफलाइन मेरे सामने रहोगे तभी हम आपको वो समझाएंगे। और मैं आपको बता दूं, देखिए रैशनल नंबर बेसिकली क्या है ना, थोड़ा सा है टफ चैप्टर है, तो आप डीमोटिवेट मत होइएगा, ठीक है। और जो भी आपको नहीं समझ में आ रहा है ना, आप फ्री हो, मुझे फोटो क्लिक करके मुझे भेजिए, क्योंकि काफ़ी बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं, तो मैं उनको सामने से उसके सोल्यूशंस भेजकर सॉल्व करने में हेल्प कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं उम्मीद करूँगा कि आप इस चैप्टर को अच्छे से करें, इंटरेस्ट के साथ करें, डीमोटिवेट होकर ना करें, ठीक है ना। और आज का जो एक्सरसाइज है दैट इज एक्सरसाइज 1.4। ये जो एक्सरसाइज है ना, ये पूरा एक नए टाइप का एक्सरसाइज है। इसमें आपको क्या करना है, किसी भी रैशनल नंबर को किस तरीके से एक नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है, किसी भी दो रैशनल नंबर के बीच में एक रैशनल नंबर कैसे निकालना है, और किसी भी रैशनल नंबर के बीच में एक से ज़्यादा रैशनल नंबर कैसे निकालना है, मतलब तीन चीज़ें सीखनी है। तो सबसे पहले चलिए हम लोग ये सीखते हैं कि कैसे एक नंबर लाइन पर रैशनल नंबर को डालना है। समझ लो अभी एक नंबर लाइन क्या होता है, जैसे कि ये समझ लो ये जीरो है, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये minus one, minus two, minus three, minus four, ये एक नंबर है, राइट। इसको बोलते हैं नंबर लाइन, ठीक है। अब नंबर लाइन की मैं बात कर रहा हूं ना, तो एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है ना, समझ लो कोई भी एक नंबर आपको मिल गया फोर अपॉन थ्री, बोला गया कि भाई इसको है ना इस नंबर लाइन पर प्लॉट करो। तो ऐसे सिचुएशन मालूम क्या करना है आपको ना, इसको ज़्यादा ध्यान देना है। तो देखो अभी ये पॉजिटिव साइड है ना, तो आपको जीरो यहाँ लिखना है। अगर इधर नेगेटिव होता ना तो जीरो यहाँ लिखना, ताकि आपकी पूरी मेहनत इस तरफ हो। ये पॉजिटिव है तो इसके लिए मैं जीरो थोड़ा एक्सट्रीम ले रहा हूँ, बीच में नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि मुझे क्या ये वाला स्पेस यूज करना है। अब देखो ये तीन है ना, मेरी एक बात सुनो, अभी वन कब आएगा, तो वन टू थ्री पर वन ले लो, जितना नीचे होता है ना उतने के डिस्टेंस डिस्टेंस पे वन टू थ्री ऐसे जाता जाएगा। फिर वन टू थ्री, ये वन हो गया, ये टू हो गया, वन टू थ्री ये थ्री हो गया, ये वन टू थ्री ये फोर हो गया। अब देखो फोर अपॉन थ्री है ना, फोर अपॉन थ्री मतलब कैसा हो गया, देखो मैं आपको बताता हूँ। ये जो जीरो है ना, ये पॉइंट को हम लोग बोलेंगे one upon three, two upon three, three upon three. अब ये क्यों करेक्ट है थ्री अपॉन थ्री, मैं आपको बताता हूँ। देखो ये थ्री अपॉन थ्री क्यों है, क्योंकि थ्री अपॉन थ्री कट के कितना होता है, वन होता है एग्जैक्टली, इसके लिए वन आया। अब उसके बाजू वाला क्या हो जाएगा, ये ये आपका हो जाएगा फोर अपॉन थ्री। क्या हो गया ये फोर अपॉन थ्री, समझ में आ गया। समझ लो एक और सम देता हूं मैं, एट अपॉन फाइव। अब आपका ये भी पॉजिटिव है तो एक लाइन खींचूंगा, यहां जीरो रख दिया। अब बताओ जो वन आएगा ना वो कौन से नंबर पर आएगा, वो फिफ्थ पोजीशन पर आएगा। देखो ये धीरे धीरे करना, one two three four five, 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 ठीक है। अब इस कंडीशन में क्या हो रहा है, देखो ये जो है ना ये आपका वन होगा, एक्चुअल में वन आप ऐसे लिख रहे हो लेकिन ये फाइव अपॉन फाइव का होगा, ये टू लिख रहे हो ना ये टेन अपॉन फाइव का होगा, ये थ्री लिख रहे हो ना ये फिफ्टीन अपॉन फाइव का होगा, और ये फोर लिख रहे हो ना ये ट्वेंटी अपॉन फाइव का होगा। लेकिन आपको कौन सी चीज ढूंढनी है, एट अपॉन फाइव ढूंढनी है, तो ढूंढो। ये one upon five, two upon five, three upon five, four upon five, five upon five तक तो हमको मिल ही चुका है, six upon five, seven upon five, eight upon five, तो ये जो है ना एट अपॉन फाइव यहाँ से आएगा। मतलब इंपॉर्टेंट क्या मालूम है, देखो यहाँ पर जीरो और वन के बीच में ना दो थे, मतलब वन टू थ्री पे वन आ रहा था, वन टू थ्री पर फिर से टू आ रहा था, यहाँ पे डिनोमिनेटर में फाइव था ना, तो इस तरीके से हम लोग ने पांच पांच के गैप पर किया। अब समझ लो एक क्वेश्चन आता है माइनस थ्री अपॉन सेवन, ठीक है, ये माइनस है। अब देखो, अब मैं थोड़ा सा दिमाग क्या लगा लूंगा, जीरो यहाँ रख दूंगा। अब देखो सेवन है ना, तो देखो one two three four five six seven, one two three four five six seven, one two three four five six seven, आई बस समझ में। ये वन हो गया, ये माइनस वन हो गया, ये माइनस टू हो गया, ये माइनस थ्री हो गया। माइनस वन का मतलब हो गया माइनस सेवन अपॉन सेवन, ये हो गया माइनस फोर्टीन अपॉन सेवन, ये हो गया minus twenty one upon seven. आई बात समझ में। अब मुझे चाहिए क्या, माइनस थ्री चाहिए, तो सिर्फ माइनस थ्री चाहिए, यानी वो तो यहीं आ जाएगा। ये देखो ये माइनस वन अपॉन सेवन है, ये माइनस टू अपॉन सेवन है, ये आपका है माइनस थ्री अपॉन सेवन। आई बात समझ में। तो इस तरीके से आपको ना करना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या बोलता है, फाइंड वन रैशनल नंबर। अगर कभी भी दो नंबर के बीच में, दो रैशनल नंबर के बीच में आपको एक ही रैशनल नंबर फाइंड करना है ना, तो उसका फॉर्मूला क्या है, plus half A plus B. ये पहला वाला रैशनल नंबर, ये दूसरा वाला रैशनल नंबर। मतलब समझ लो यहाँ पर वन अपॉन फोर है, यहाँ पर वन अपॉन थ्री है ना, तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, half one upon four plus one upon three. तो आपको क्या करना पड़ेगा पता है, इनका एलसीएम निकालना पड़ेगा। तो फोर और थ्री का एलसीएम कितना निकलता है, ट्वेल्व। अब फोर में मैं क्या मल्टीप्लाई करूंगा तो ट्वेल्व आएगा, तो थ्री, तो थ्री इधर मल्टीप्लाई किया तो थ्री इधर भी आएगा। सिमिलरली फोर और फोर, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री प्लस फोर, है समझ में। तो देखो ये हाफ और ऊपर सेवन अपॉन ट्वेल्व, आई बात समझ में। तो ये फाइनली जब टू नीचे मल्टीप्लाई होगा ना, तो सेवन अपॉन ट्वेंटी फोर इसका आंसर होगा। यही फॉर्मूला से आपको काम करना है, ठीक है। हाफ ब्रैकेट में A plus B, A plus B मतलब दोनों रैशनल नंबर। एक सम और मैं कर देता हूं आपके लिए, क्वेश्चन नंबर टू कर देता हूं। चलो minus one upon four and one के बीच में है ना, आपको रैशनल नंबर ढूंढना है। तो फॉर्मूला क्या है, हाफ ए प्लस बी, तो half minus one upon four plus one, right. कुछ नहीं है नीचे तो क्या लिखूंगा मैं, वन लिखूंगा, गुड। तो हाफ, देखिए हाफ, इन दोनों का एलसीएम कितना आएगा, फोर आएगा।
ये तो ऑलरेडी फोर था तो इसमें वन इंटू वन करूँगा ना तो ये माइनस वन ही रहने वाला है। बट यहाँ पर मुझे फोर बनाना पड़ेगा तो ऊपर नीचे दोनों तरफ़ फोर मल्टीप्लाई करूँगा। तो कुछ इस तरीके से आ रहा है हाफ़ अब देखो माइनस प्लस माइनस तो फोर में से वन गया तो थ्री बड़ा कौन है इन दोनों में? फोर फोर के आगे साइन कौन सा है? प्लस ठीक है अपॉन फोर तो फाइनली जब मल्टीप्लाई करेंगे ना तो थ्री अपॉन एट इसका आंसर आएगा। आई बात समझ बच्चों? तो इस तरीके से कंसेप्ट आपको लेकर चलना है। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है? Find any four rational number between minus three and five question number three क्या बोल रहा है? माइनस थ्री और फाइव के बीच में है ना आ, कोई भी फोर रैशनल नंबर ढूंढो। देखो कभी भी एक से ज़्यादा रैशनल नंबर ढूंढना हो ना तो उसकी एक कंडीशन है। क्या कंडीशन है मालूम है? कोई भी दो नंबर हो ना पहले तो देखना उसका डिनोमिनेटर सेम है कि नहीं। देखिए इन दोनों का डिनोमिनेटर कितना है? वन वन है सेम है। अगर डिनोमिनेटर सेम है ना तो आपको फोर पूछा है ना तो एक ज़्यादा कर लो, एक ज़्यादा कर लो और जो भी आएगा ना उसको दोनों तरफ़ मल्टीप्लाई कर दो। सिंपल है देखो फोर रैशनल नंबर ढूंढना था इन दोनों के बीच में। तो सबसे पहली क्या चीज़ है कि मुझे देखना है दोनों का डिनोमिनेटर सेम है कि नहीं। अगर डिनोमिनेटर सेम नहीं है ना तो डिनोमिनेटर सेम करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी था तो कोई टेंशन की बात नहीं है। अब उसके बाद क्या करना है, जितने रैशनल नंबर ढूंढने हैं ना उससे ज़्यादा एक नंबर ले लो, कोई भी, यानी जस्ट फाइव हो गया, ऊपर नीचे फाइव से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो गया ये माइनस फिफ्टीन अपॉन फाइव हो गया और ये हो गया ट्वेंटी फाइव अपॉन फाइव। अब इन दोनों के बीच में कोई भी चार रैशनल नंबर आप लिख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कैसे मालूम है, minus fourteen upon five, minus thirteen upon five, twenty four upon five, twenty three upon five. तो ये जो चार नंबर लिखने ना, ये आपके चार रैशनल नंबर है इनके बीच में। चलो एक अच्छा सम और मैं करवाता हूँ। सपोज अभी एक नंबर और है, टू अपॉन थ्री है, फोर अपॉन फाइव है, ठीक है। मैंने बोला भाई इनके बीच में है ना नाइन रैशनल नंबर निकालो। कितने? नाइन। तो सबसे पहली चीज क्या मालूम है, रैशनल नंबर निकालने के लिए मुझे देखना है कि जो डिनोमिनेटर है वो सेम है या नहीं। तो यहाँ पर सेम नहीं है, तो मैं साइड में क्या करूंगा, इनके एलसीएम निकालूंगा। क्या निकालूंगा इनका एलसीएम। तो थ्री वन ज़ा थ्री, ये फाइव, फाइव वन ज़ा वन, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। इसका एलसीएम कितना निकल रहा है, फिफ्टीन। यानी इसको भी फिफ्टीन बनाना है, इसको भी फिफ्टीन बनाना है। तो इसको फिफ्टीन बनाने के लिए फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा दोनों तरफ, इसको, इसको फिफ्टीन बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बन गया टेन अपॉन फिफ्टीन और ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन। अब मुझे कितने रैशनल नंबर चाहिए, नाइन। अब जितने भी रैशनल नंबर चाहिए ना, उससे जस्ट एक ज़्यादा नंबर कौन सा होगा, टेन। तो मैं टेन से इधर भी मल्टीप्लाई करूंगा और टेन से इधर भी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करूंगा। तो ये कितना हो गया, हंड्रेड अपॉन वन फिफ्टी, ये हो गया one twenty upon one fifty. अब इनके बीच में जो नौ रैशनल नंबर वो कौन से मालूम है, हंड्रेड और वन ट्वेंटी के बीच में लिखो तो hundred and one upon one fifty, hundred and two upon one fifty, hundred and three upon one fifty, similarly hundred and four upon one fifty, hundred and five upon one fifty, Hundred and six upon one fifty, hundred and seven upon one fifty, hundred and eight upon one fifty और hundred and nine upon one fifty. तो इस तरीके से आपको सम्स को करना है। याद रखना, कभी भी कोई भी दो नंबर के बीच में Rational नंबर एक से ज़्यादा फाइंड करना हो ना तो ये वाला टेक्निक है। और यदि सिर्फ एक ढूंढना हो ना तो वो हाफ ब्रैकेट में ए प्लस बी वाला मेथड, जिसमें एलसीएम निकालकर आपको हाफ यानी टू से नीचे डिनोमीटर में मल्टीप्लाई करना पड़ता है। और इस टाइप के सम्स में ना हमेशा याद रखना डिनोमीटर को सेम करना पड़ेगा पहले, ठीक है। देखिए अभी ये जो समय ना example number question number four और क्वेश्चन नंबर फाइव दोनों में पहले इसको डिनोमीटर को सेम करना पड़ेगा, इसमें भी डिनोमीटर को सेम करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि इन दोनों का एलसीएम फोर्टीन आता है, तो यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करोगे, यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस फोर अपॉन फोर्टीन हो जाएगा। फिर सिक्स है ना तो into seven into seven into seven into seven करके आपको वर्कआउट करना है। तो बच्चों सिर्फ आपको ना यहीं तक कंप्लीट करना है टिल एक्सरसाइज 1.4, राइट। और जो भी डाउट्स है आप लोग उस क्वेश्चन को है ना सॉल्व करके पहले मुझे भेजो, ठीक है, पर्सनल नंबर पर, पर्सनल नंबर पर मैं देखूंगा क्या मिस्टेक आपसे हो रही है, आप किस तरीके से गलत डायरेक्शन में जा रहे हो, तो मैं उसको सही तरीके से सॉल्व करके वापस आपको भेजूंगा। क्योंकि Rational नंबर क्या है, एक्चुअली ये ऑनलाइन समझने वाला चैप्टर नहीं था, बट इसको समझाया गया है क्योंकि परिस्थितियां अभी कुछ इसी प्रकार की है। तो अब मैं ये उम्मीद करूंगा कि आप मुझे डाउट्स भेजेंगे अपने और मैं उसको सॉल्व करके रैपिडली आपको भेजूंगा, राइट। चलिए thank you, मिलते हैं कल हिंदी के नए चैप्टर के साथ।